नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. लद्दाख की गलवान घाटी में शहीद भारतीय सैनिकों को लेकर बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि वह इन वीर सपूतों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाने देंगे। कोरोना संकट पर 15 मुख्यमंत्रियों के साथ डिजिटल बैठक के दौरान पीएम ने साफ किया कि भारत शांति चाहता है, पर उकसाए जाने पर वह हर हाल में मुंह तोड़ जवाब देने में सक्षम है। मोदी के मुताबिक हमारे लिए देश की एकता और संप्रभुता सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। भारत ने हमेशा कोशिश की है कि मतभेद विवाद ना बने। प्रधानमंत्री और बैठक में शामिल लोगों ने इसके बाद शहीद सैन्यकर्मियों के सम्मान में कुछ मिनट का मौन भी रखा। इस बीच ट्विटर पर लोग पूछने लगे कि 14 महीने बाद पुलवामा के गुनाहगारों का पता लगा पाए क्या? किसी ने ट्विटर पर लिखा कि पुलवामा हमले के बाद हमें अभी भी नहीं मालूम है कि 40 सीआरपीएफ के जवानों की शहादत के पीछे कौन जिम्मेदार था। हमें नहीं बताया गया कि आखिर 300 किलो की मात्रा में विस्फोटक कहां से आए और कैसे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाए गए, किसने रूट लीक किया और किसने सीआरपीएफ के काफिले के बारे में जानकारी दी। इस पर कोई जवाब नहीं है। आपको याद होगी वो 14 फरवरी की तारीख। 14 फरवरी 2019 को जम्मू और कश्मीर के पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर आतंकी हमला हुआ था, जिसमें 40 से ज़्यादा जवान शहीद हुए थे। हमले के बाद देश भर में आतंकियों के खिलाफ कड़े एक्शन की मांग उठी थी। पीएम मोदी ने भी कहा था कि उन जवानों का बलिदान बेकार नहीं जाएगा और उसी के बाद बदले के रूप में भारतीय वायुसेना ने बालाकोट के एयर स्ट्राइक कर आतंकी बेस कैंप्स को खत्म कर दिया था। धन्यवाद।